हिंदुओं से अलग धर्म चाहते हैं 50 लाख लोग, सरना को अलग धर्म बनाने की मांग, तर्क जैनियों से ज्यादा हमारी आबादी। पटना के gandhi मैदान में शुक्रवार को 5 राज्यों के 10,000 से ज्यादा लोग जमा हुए। इनकी एक ही मांग थी, भारत सरकार सरना धर्म कोड को लागू करे। इसका मतलब ये है कि अगले जनगणना फॉर्म में दूसरे सभी धर्मों की तरह सरना के लिए अलग से एक कॉलम बनाया जाए। इसके साथ ही हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन, जैन, सिख और बौद्ध की तरह सरना को भी अलग धर्म का दर्जा मिले। 2011 की जनगणना के मुताबिक भारत में कुल 11 करोड़ आदिवासी थे। इनमें 50 लाख से ज्यादा लोगों ने हिंदू के बजाय सरना को अपना धर्म बताया था। पिछले साल 11 सालों में इनकी संख्या और ज्यादा बढ़ी है। संवैधानिक स्तर पर सरना को अलग धर्म का दर्जा दिलाने के लिए 30 नवंबर 2022 jharkhand, बंगाल, bihar, udisa, असम में बंद का ऐलान किया गया था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अपील पर फिलहाल प्रोटेस्ट को टाल दिया गया है। भारत में आदिवासी समुदाय का एक हिस्सा हिंदू नहीं बल्कि सरना धर्म को मानता है। इनके मुताबिक सरना वो लोग हैं जो प्रकृति की पूजा करते हैं। jharkhand में इस धर्म को मानने वालों में सबसे ज्यादा 42 लाख की आबादी है। ये लोग खुद को प्रकृति का पुजारी बताते हैं और मूर्ति पूजा में यकीन नहीं करते। सरना धर्म से जुड़े आदिवासी सेंगल अभियान संगठन के अध्यक्ष सालखन मुर्मू ने कहा, इस धर्म को मानने वाले लोग 3 चीजों की पूजा करते हैं, धर्मेश यानी पिता, सरना यानी माँ, प्रकृति यानी जंगल। सालखन मुर्मू ने कहा कि वह न तो मूर्ति पूजा और न ही वर्ण व्यवस्था, स्वर्ग नर्क आदि में विश्वास करते हैं, इसलिए वे हिंदू धर्म से अलग हैं। हालांकि वह मानते हैं कि कई सरना लोग शिव और दूसरे हिंदू देवताओं की पूजा करते हैं, जिन्हें वो फिर से अपने समुदाय में शामिल करने का अभियान चला रहे हैं। उनके मुताबिक सरना लोक के लोग जल, जंगल, जमीन की रक्षा में विश्वास करते हुए पेड़ों और पहाड़ियों की पूजा करते हैं। इस धर्म के लोग सरहुल पर्व काफी धूमधाम से मनाते हैं। इस दिन ही इनका नया साल शुरू होता है। सरना को मानने वाले धर्मगुरु बंधन तिग्गा ने एक इंटरव्यू में बताया कि पृथ्वी की संरचना के समय से अगर कोई सबसे पुराना धर्म है तो वो सरना धर्म है। सरना धर्म के अधिकारियों को लेकर लड़ाई लड़ने वाले सालखन मुर्मू ने कहा कि हम लोग प्रकृति के साथ जुड़े हैं। ऐसे में जिस दिन से धरती पर इंसान आए हैं तब से ही हमारे सरना धर्म की शुरुआत हुई है। सालखन मुर्मू ने कहा कि हमारी भारत सरकार से अभी सिर्फ एक मांग है कि सरना धर्म कोड को अगले जनगणना से पहले लागू किया जाए। ऐसा हुआ तो हमारी मुख्य समस्या खुद ही खत्म हो जाएगी। उन्होंने कहा कि 50 लाख लोगों ने दर्जा नहीं मिलने के बावजूद सरना धर्म को अपना धर्म बताया। सरना को धर्म का दर्जा मिला तो और ज्यादा आदिवासी लोग इस धर्म को अपनाएंगे। ऐसे में संविधान के आर्टिकल 25 के तहत किसी भी धर्म को मानने के मौलिक अधिकार के तहत सरना धर्म कोड को मान्यता मिलनी चाहिए। रांची यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर रहे कर्मा उरांव का कहना है कि सरना धर्म को मान्यता मिले इसका एक ठोस तर्क तो इसे मानने वालों की संख्या है। उन्होंने कहा, 2011 की राष्ट्रीय जनगणना के मुताबिक सरना धर्म को मानने वालों की संख्या जैन धर्म को मानने वालों से भी ज्यादा है, इसलिए इसे भी धर्म का दर्जा मिलना चाहिए। 1871 में जब पहली बार देश में जनगणना हुई थी तो उस वक्त आदिवासियों के लिए अलग से धार्मिक कोड की व्यवस्था थी। 1951 की जनगणना में आदिवासियों को अलग धर्म की बजाय हिंदू धर्म में ही शेड्यूल्ड ट्राइब्स यानी ST कहा जाने लगा। इसके साथ ही जनगणना में धर्म को लेकर एक अलग से कैटेगरी अन्य की बनाई गई। 2011 की जनगणना में 79 लाख लोगों ने धर्म के कॉलम में अन्य भरा था। 2020 में jharkhand विधानसभा ने सरना आदिवासी धर्म कोड प्रस्ताव किए थे। इसमें आदिवासियों को अलग धर्म का दर्जा देने की बात कही गई थी। इसे लागू करने के लिए केंद्र सरकार की हरी झंडी चाहिए थी, लेकिन केंद्र ने इस प्रस्ताव पर अनुमति नहीं दी। आदिवासियों को हिंदू धर्म से अलग मानने और अलग धर्म कोड बनाने की मांग का तब केंद्रीय इस्पात राज्य मंत्री फग्गन सिंह कुलस्ते ने कहा था, आदिवासी पहले सनातनी हिंदू हैं। बने रहें the khabardar news के साथ। धन्यवाद।